angle of repose. अब बात करने जा रहे हैं angle of repose. ये नए नए वर्ड हैं, ये प्रपोज का उल्टा रिपोज होता होगा, repose जरा समझिएगा, या एंगल ऑफ स्लाइडिंग भी कहते हैं, angle of sliding, angle of sliding भी कहा जाता है इसको। जरा समझने की कोशिश करिएगा। ये एक हॉरिजॉन्टल सरफेस है, हमने इस पर एक बॉडी रखी और इस सरफेस को धीरे धीरे उठाया। ये मान लेते हैं कि बॉडी, ये जो सरफेस है ये थोड़ा सा friction है इसमें, इसको उठाया तो जैसे जैसे इसको उठाते जाएंगे एक समय ऐसा आएगा कि body just about to slide आ जाएगी। एक मिनिमम एंगल जिस पर ये जस्ट अबाउट टू स्लाइड की कंडीशन में, जस्ट अबाउट टू स्लाइड यानी कि ये किस कंडीशन में है, लिमिटिंग इक्विलिब्रियम में है, उसको angle of repose कहते हैं। हैं? इससे ऊपर कर दोगे तो क्या होगा, बॉडी गिर जाएगी, तो इसी को angle of repose कहते हैं। इसको हम क्या कहते हैं, angle of repose कहते हैं। मिनिमम एंगल, अब मैक्सिमम तो कुछ भी कर दो, ऐसे कर दो भाई, मैक्सिमम कुछ भी कर सकते हैं। वो मिनिमम एंगल इंक्लाइन प्लेन का जिस पर बॉडी लिमिटिंग इक्विलिब्रियम की कंडीशन हो, उसको हम angle of repose कहते हैं। ठीक है, तो लिखिए जरा, it is the minimum angle, it is the minimum angle that an inclined plane makes with the horizontal, that an inclined plane makes with the horizontal when a body placed on it, when a body placed on it is just about to slide, when a body placed on it is just about to slide or in limiting equilibrium, or in limiting equilibrium. अब प्रॉब्लम है कि एक ही घर में अगर सबका नाम रामू रख देंगे तो दिक्कत आ जाएगी। खाना बनाने वाला भी रामू, काम करने वाला भी रामू, पढ़ाने वाला भी रामू, तो ठीक नहीं बात है, तो नाम चेंज करने पड़ेंगे। तो हमने इस angle of repose का नाम फाई रख दिया। देखिए अलग अलग है, जो अभी आपने एंगल ऑफ friction बताया इसके पहले, उसको हम थीटा एस भी लिखते हैं कहीं पर, अभी आ रही है हाँ तो अभी तो सही सही आ रही है आवाज। खैर देखिए, हम इसको फाई मान लेते हैं। बुक अलग अलग हो सकती है, नेमिंग अलग अलग हो सकती है, कहीं फाई माने, अल्फा माने, थीटा माने, तो कोई फर्क नहीं पड़ता। अब जरा समझिएगा, ये angle of repose है, मतलब इस पर जो बॉडी रखी है it is just about to slide, बस अब चली कि तब चली, लेकिन चली नहीं। आपका नेट तो धीमा है कुछ, आप मूवमेंट नहीं कर रहे हैं, आपका नेट धीमा था। हाँ, ये रेडनेस आ रही थी, यहाँ दिखाई पड़ रहा था, इसलिए मैं रुक गया था। ओके, तो ये यहाँ बॉडी कैसी स्टेज में है? स्टेशनरी नहीं, स्टेशनरी तो वही है, just state of limiting equilibrium में। देखो ये एक बॉडी रखी हुई है, ठीक है। अब जरा समझिएगा, इस बॉडी का वेट किधर काम करेगा? नीचे की तरफ। रिएक्शनरी फोर्स किधर काम करता है? सरफेस के नॉर्मल। सरफेस ऐसे था पहले, ये सरफेस सीधे था, ये रिएक्शनरी फोर्स था। जैसे जैसे सरफेस मूव करेगा रिएक्शनरी फोर्स भी सरफेस के नॉर्मल काम करेगा, यानी ये आपका रिएक्शनरी फोर्स आर है। ज्यादातर बुक में एन लिखा जाता है, नॉर्मल रिएक्शन होता है, कोई दिक्कत नहीं है। ये एंगल कितना होगा? ये एंगल फाइव होगा, ये भी निकाल के दिखा दें क्या? देखो ध्यान से, देखो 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 देखो, ये फाई है, देखो ध्यान से, ये आपने नॉर्मल बनाया है और ये आपका एमजी एक्ट कर रहा है। यहां से ये 90 था पहले, ये 90 है, तो ये 90 माइनस फाइव होगा, तो ये कितना आएगा? फाइव आ जाएगा, ठीक है। तो ये फाइव आ गया। तो एमजी का जो फाई से लगा हुआ कंपोनेंट होगा वो क्या होगा? एमजी कॉस फाई, और इसके परपेंडिकुलर जो कंपोनेंट होगा वो होगा एमजी साइन फाई। क्या बॉडी किस कंडीशन में है? Body just about to slide है, तो रिएक्शनरी फोर्स किधर काम करेगा? सरफेस के ऊपर की तरफ, क्योंकि body just about to slide नीचे की तरफ है ना, और लेकिन बॉडी लिमिटिंग इक्विलिब्रियम में है, तो आप लिखेंगे in limiting equilibrium, in limiting equilibrium आर किसको बैलेंस करेगा? एम जी कॉस फाई को। R is equal to M G cos phi, R is equal to M G cos phi. और एफ एस किसको बैलेंस करेगा? एम जी साइन फाई को। F S is equal to M G sine phi. F S को हम क्या लिख सकते हैं? Mu S into R, mu S into R अभी हम बता चुके हैं, एम जी साइन फाई। इन दोनों को डिवाइड कर दो, डिवाइडिंग इक्वेशन वन एंड टू। हमने वन एंड टू बोला है, वन बाई टू नहीं बोला है। डिवाइड अपने हिसाब से हम करेंगे तो हम ये साइन पहले लिखेंगे, तो ये आएगा M G sine phi upon M G cos phi is equal to, इधर आएगा mu S into R upon R, R R cancel हो गया, ये आ गया tan phi is equal to mu S. तो ये प्रूफ हो गया आया। फाई क्या है यहां पर? Angle of repose. कह सकते हैं कि angle of repose भी जो होता है, जो रिपोज का टेंजेंट होता है वो कोफिशिएंट ऑफ friction के बराबर होता है, कह सकते हैं। तो लिखिए इसको। हाँ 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 ठीक है, लिमिटिंग इक्विलिब्रियम में ऐसा होता है। नोट, क्या साफ नहीं दिख रहा है क्या? हम्म, बहुत नज़दीक है ना आप कैमरे की, इसलिए मैं कह रहा हूँ। नहीं दूर ना रहिए, हम ये नहीं कह रहे हैं। हाँ, हमें लगा आप बिल्कुल बाहर निकलने वाले हैं तो ओके। एक नोटिंग इसमें लिख लीजिएगा, the thus the coefficient of friction लिख लीजिए इसमें, thus the coefficient of static friction, thus the coefficient of static friction is equal to the tangent of angle of repose, is equal to the tangent of angle of repose, angle of repose. एक नोट लिखिएगा, अगर हम मान लें कि theta is angle of friction, angle of friction, then ये म्यू एस ही टेन थीटा होता है और ये म्यू एस ही टेन फाई होता है, तो theta is equal to phi, यानी आप कहेंगे लिमिटिंग इक्विलिब्रियम के केस में थीटा और फाई सेम होते हैं।
कैसे, जरा समझिएगा। एक्चुअली में कुछ ऐसा रहता होगा, ये ऐसे जाएंगे हम, ये, ये आर और एफ एस है, आर और एफ एस का ये रिजल्टेंट होगा, ठीक है। तो ये आपका फाई है कि नहीं है, वर्ट-, वर्टिकली अपोजिट एंगल होता है, और यही एंगल ऑफ friction भी होता है, ठीक है, लेकिन लिमिटिंग इक्विलिब्रियम के केस में, ठीक है। अब कुछ और टाइप के friction होते हैं जिनके बारे में आप, अ, अपने आप पढ़ेंगे। स्लाइडिंग friction होता है, बॉडी स्लाइड करती है तो उस पर एक friction काम करता है। आप देखे होंगे जब आप, अ, वाटर पार्क में जाते हैं तो उसमें स्लाइडर लगे होते हैं, लगे होते हैं ना, स्लाइड करते हैं उसके ऊपर, तो लगातार उसमें पानी का फ्लो क्यों बनाए रहते हैं वो? To reduce the friction, friction को रिड्यूस करने के लिए। अब कल्पना करिएगा एक बहुत चिकना सा स्लाइडर है और आप स्लाइड करते चले जा रहे हैं और रास्ते में थोड़ी दूरी पर वो बहुत ज्यादा खुरदुरा है, <clears throat> तो आपका कांटेक्ट एरिया वहीं तो रुक जाएगा और आप खड़बड़ा के नीचे आ जाएंगे, तो वो आपको एक्सलेट कर देगा, गड़बड़ कर देगा, ठीक है। इसका रोलिंग friction होता है, बॉडी रोल करती है तो friction होता है। रोलिंग बॉडी आसानी से रोल कर जाती है, क्यों? क्योंकि जब कोई पहिया रोल करता है तो पहिए का जो जमीन से कांटेक्ट होता है वो कम होता है। भाई मान लिया अब हम ये कहें कि एक इस प्रकार से हमने एक सरफेस रखा हुआ है बॉडी, हमने कहा इसको चलाओ, तो इसका इतना वाला पोर्शन इस सरफेस के कांटेक्ट में है, लेकिन अगर हम यहां पर एक पहिए को चला देते हैं इस प्रकार से, तो पहिए का थोड़ा पोर्शन कांटेक्ट में है। भाई जब हमने पहिए का आविष्कार किया होगा तो कुछ ऐसे किया होगा ना हमने कि पहले हम क्या करते थे, बॉडी को घसीट के ले जाते थे, फिर हमने जब पहिया बनाया तो पहिए को चलाना आसान इसलिए हो गया क्योंकि वो उसका बहुत थोड़ा सा पार्ट अर्थ के कांटेक्ट में रहता है, तो वहां friction कम लगता है। तो ये कुछ टाइप के friction है, उनके बारे में आप कर लेंगे। अब हम बात करने जा रहे हैं कि कोई बॉडी इंक्लाइंड प्लेन पे कैसे चलती है। देखिए, motion of a body on a rough inclined plane, motion of a body on a rough inclined plane. देखो मोशन दो प्रकार से हो सकता है, बॉडी अपने वेट के कारण चल सकती है और बॉडी को हम नीचे घसीट भी सकते हैं, ताकत लगा के खींच सकते हैं, सही कह रहा हूं मैं? तो न, केस वन लिखिए, motion of a body down a rough inclined plane due to its own weight. Motion of a body down Motion of a body down to a rough inclined plane, rough inclined plane due to its own weight, due to its own weight. जरा पहली बात तो समझ लीजिए, अगर आप रफ इंक्लाइंड प्लेन पे हैं और angle of repose पे हैं तब तो आप लगभग लगभग बैठे रहेंगे, लेकिन आप स्लिप नहीं करेंगे, लगभग जस्ट अबाउट टू स्लाइड की कंडीशन में होंगे। और जब आप स्लाइड करने लगे, मतलब क्या होता है कि आपका angle of repose थोड़ा सा बढ़ गया होगा, लेकिन स्लाइड करते वक्त अगर थोड़ा एंगल कम भी कर दोगे तब भी बॉडी लगातार स्लाइड होती जाएगी। समझिएगा, एक बॉडी रखी हुई angle of repose पे, ये angle of repose है, बॉडी किस कंडीशन में है, लिमिटिंग इक्विलिब्रियम की कंडीशन में है, ठीक है। थोड़ा सा एंगल बढ़ाया आपने तो बॉडी चलने लगी, चलते वक्त अगर थोड़ा सा एंगल कम भी कर दोगे तब भी बॉडी लगातार चलती रहेगी, ठीक है। हम उस केस में जा नहीं रहे, मैं समझा रहा हूं केवल। देखिए, ये एक रफ इंक्लाइंड प्लेन है और यहां एक बॉडी रखी हुई है, तो एक तो इसका वेट जो होगा वो नीचे की ओर एक्ट करेगा और ये इंक्लाइन इंक्लाइंड प्लेन थीटा है। थीटा लिखने का मतलब angle of friction नहीं है, जहां पर angle of friction होगा वहीं उसका नाम थीटा होगा, ठीक है। और इसका जो रिएक्शनरी फोर्स होगा वो ऊपर की ओर लगेगा, ये एंगल कितना होगा, थीटा होगा। थीटा से लगा हुआ जो mg का कंपोनेंट होता है वो कितना होता है, mg cos theta, और उसके परपेंडिकुलर होता है mg sin theta. आप बॉडी को मूव करा रहे हैं तो friction कौन सा लगेगा, स्टैटिक या काइनेटिक? काइनेटिक। तो friction जो लगाएंगे आप काइनेटिक लगाएंगे। और आप पहले बता रहे हो कि body is coming in the downward direction. देखिए, अगर ये फोर्स इस फोर्स के बराबर होता, mg sin theta F K के बराबर होता, तो बॉडी चलती तो तभी चलती, एक कांस्टेंट वेलोसिटी चलती। लेकिन हमें, मैंने मान लिया कि बॉडी नीचे की ओर ए एक्सेलरेशन से चल रही है, ठीक। अब जरा देखिए, आर किसको बैलेंस करेगा यहां पर, mg cos theta. Body किधर की तरफ आ रही है तो mg sin theta ज्यादा होगा और fk कम होगा, तो mg sin theta minus F K is equal to M M A, M G sine theta. F K को म्यू के इंटू आर लिख सकते हैं, तो आएगा mu K into R is equal to M A. R की वैल्यू यहां रख दे, हाँ तो ये आएगा, आप लिखेंगे by equation one substituting the value of R, तो ये हो जाएगा M G sine theta minus mu K into R क्या हो जाएगा M G cos theta is equal to M A. अब एम को तो डिवाइड कर सकते हैं यहां से, और यहां से जी कॉमन ले सकते हैं, तो जी आएगा, यहां पर आएगा sine theta minus mu K into cos theta is equal to A. तो इस प्रकार से इस बॉडी का एक्सेलरेशन का फार्मूला ये बन गया।